तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे मुगल और मेवाड़ संबंधों में महाराणा प्रताप और अकबर के बारे में। देखते हैं सबसे पहले महाराणा प्रताप का जीवन परिचय देखते हैं। जन्म हुआ था महाराणा प्रताप का 9 मई 1540, जूनी कचहरी बादल महल कुंभलगढ़। कुंभलगढ़ किले में बादल किले में बादल महल बना हुआ है, उसकी जूनी कचहरी में महाराणा प्रताप का जन्म हुआ था 9 मई 1540 को। माता का नाम था जयवंता बाई, पिता का नाम था उदय सिंह, पत्नी का नाम था अजबदेव पंवार। जगमाल और शक्ति सिंह इनके शक्ति सिंह इनके भाई का नाम था। महाराणा प्रताप के घोड़े का नाम था चेतक, जो कि एक मालानी नस्ल का घोड़ा था। इसके अलावा हाथी भी पूछा जाता है कई बार। हाथी, दो हाथी थे महाराणा प्रताप के पास में, राम प्रसाद व लूणा नाम के। इनके बचपन का नाम था कीका। उपनाम मेवाड़ का रक्षक इनको कहा जाता है, मेवाड़ का केसरी इनको कहा जाता है। इसके अलावा राजस्थानी साहित्य में पाथल के नाम से भी महाराणा प्रताप को जाना जाता है। आपने कन्हैयालाल सेठिया की रचना देखी होगी। भटियाणी रानी, उदय सिंह की एक रानी थी भटियाणी रानी, जो कि जैसलमेर के लूणकरण की पुत्री थी। इसके कहने पर उदय सिंह जो है वो जगमाल को अपना उत्तराधिकारी नियुक्त कर देता है। 28 फरवरी 1522 को गोगुंदा में उदय सिंह की मृत्यु हो जाती है। गोगुंदा में उदय सिंह की छतरी बनी हुई है, यहीं पे इस, उदय सिंह का दाह संस्कार किया गया था। उदय सिंह की मृत्यु के बाद में हालांकि उत्तराधिकारी जो है वो जगमाल को बनाया गया था, लेकिन मेवाड़ी सरदारों ने प्रताप को राजगद्दी पर बिठा दिया था। इससे मेवाड़ के इतिहास में राजमहल क्रांति के नाम से जाना जाता है। जगमाल अकबर की शरण में चला जाता है, तो अब जगमाल राजा नहीं बना तो जगमाल अकबर की शरण में चला जाता है। तो अकबर उसे जहाजपुर, भीलवाड़ा जहाजपुर जो है उसकी जागीर दे देता है और पंद्रह सौ सत्तासी में दत्ताणी के युद्ध में जगमाल जो है वो मारा जाता है। 28 फरवरी पंद्रह सौ बहत्तर को प्रताप का राज्याभिषेक होता है गोगुंदा के पास महादेव बावड़ी में, और कृष्णदास चुंडावत जो है उन्होंने प्रताप की कमर पर तलवार बांधी थी। दूसरा और विधिवत राज्याभिषेक जो होता है वो होता है कुंभलगढ़ दुर्ग में। अकबर ने प्रताप को समझाने और अधीनता स्वीकार करवाने के लिए चार दूत मंडल भेजे थे। मोस्ट इंपॉर्टेंट, इनसे क्वेश्चन बनता है। सबसे पहला दूत मंडल भेजा था नवंबर पंद्रह सौ बहत्तर में जलाल खां के नेतृत्व में। दूसरा भेजा था पंद्रह सौ तिहत्तर जून में मान सिंह, और तीसरा भेजा था सितंबर पंद्रह सौ तिहत्तर में भगवंत दास को, और चौथा भेजा था पंद्रह सौ तिहत्तर दिसंबर में टोडरमल को। इसको जमा भट्टों के नाम से भी अपनी याद करते ही हैं। जलाल खां नवंबर पंद्रह सौ बहत्तर, मान सिंह जून पंद्रह सौ तिहत्तर, भगवंत दास सितंबर पंद्रह सौ तिहत्तर और टोडरमल दिसंबर पंद्रह सौ तिहत्तर। हल्दी घाटी के युद्ध के बारे में अपन बात करते हैं। हल्दी घाटी जो है वो राजसमंद में है। इसकी डेट जो है वो 18 जून 1576 है। डॉक्टर गोपीनाथ शर्मा 21 जून 1576 इस युद्ध की डेट बताते हैं। मुगल नेतृत्व करता था मान सिंह। मान सिंह का यह प्रथम स्वतंत्र अभियान था। मान सिंह के साथ में कौन कौन युद्ध लड़ रहे थे? सैयद अहमद, सैयद हासिम, आसिफ खान, माधो सिंह, जगन्नाथ कछुआ, मेहत्तर खां, अब्दुल कादिर बदायूनी। अब्दुल कादिर बदायूनी जो है वो लेखक है। ये आदि जो है वो सारे के सारे मान सिंह के साथ में थे इस युद्ध में। इस युद्ध की व्यूह रचना जो की गई थी वो अजमेर के दुर्ग मैगजीन के किले में की गई थी।
मानसिंह तीन जून को अजमेर से रवाना होता है, मांडलगढ़ होते हुए मोलेला पहुंचता है और राजसमंद में अपना पड़ाव डालता है। मानसिंह की सेना में हरावल जो था, हरावल बोलते हैं अग्रिम भाग जो होता है सेना का, उसका नेतृत्व सैयद हासिम कर रहा है और चंद्रावल यानी पिछला भाग जो है उसका नेतृत्व मिहत्तर खां कर रहा है। प्रताप जो है, प्रताप ने लोसिंगा नामक जगह पर अपना पड़ाव डाला था। प्रताप की सेना में हरावल हकीम का सूर के नेतृत्व में है और चंद्रावल जो है वो पुंजा भील के नेतृत्व में है। बात आती है हकीम का सूर की, तो हकीम का सूर एकमात्र मुस्लिम सेनापति था प्रताप की सेना में। हकीम का सूर का मकबरा जो है वो खमनोर राजसमंद में बना हुआ है। हकीम का सूर अलंकरण दिया जाता है मेवाड़ फाउंडेशन के द्वारा, राष्ट्रीय एकता के लिए ये अलंकरण दिया जाता है। प्रताप के साथ सलूम्बर का रावत कृष्णदास चुंडावत। दोस्तों यहाँ से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि हल्दी घाटी के युद्ध में कौन कौन से शासक प्रताप की तरफ से लड़ रहे थे, तो अब ध्यान रखिएगा सलूम्बर का रावत कृष्णदास चुंडावत, सरदारगढ़ का भीम सिंह, देवगढ़ का रावत सांगा, ग्वालियर का राम सिंह, हकीम का सूर, पुंजा भील, मान सिंह सोनगरा। यहाँ क्वेश्चन पुटअप हो सकता है कि प्रताप की तरफ से कौन या अकबर की तरफ से कौन लड़ रहा था, यहाँ मान सिंह सोनगरा का नाम दिया जा सकता है और मान सिंह चूंकि अकबर की तरफ से भी था तो हम ये कंफ्यूज हो सकते हैं। मान सिंह सोनगरा जो है वो प्रताप की तरफ से लड़ रहा था, न कि अकबर की तरफ से। भामाशाह, रामदास मेड़तिया, ताराचंद, सादड़ी का झाला बीदा और डोडिया का भीम सिंह, ये सारे के सारे प्रताप की सेना की तरफ से लड़ रहे थे हल्दीघाटी के युद्ध में। प्रताप के घोड़े का नाम था चेतक। चेतक जो है वो घायल हो गया, जिसकी वजह से प्रताप को युद्ध से बाहर जाना पड़ा था और उसके बाद में नेतृत्व करने के लिए झाला बीदा ने राजमुकुट धारण किया और लड़ता हुआ वीरगति को प्राप्त हुआ। मेहतर खान ने अकबर के आगमन की झूठी खबर फैला दी थी हल्दीघाटी के युद्ध में। हल्दीघाटी के पास उदय नाला को पार करते हुए चेतक की मृत्यु हो गई और पास ही में बलीचा नामक जगह पर चेतक की छतरी बनी हुई है। इसके बाद में जब चेतक की मृत्यु हो गई तो प्रताप के भाई शक्ति सिंह ने प्रताप को अपना घोड़ा दिया था, ऐसा हमें पता चलता है अमर काव्य वंशावली और राज प्रशस्ति से। राज प्रशस्ति जो है वो रणछोड़ भट्ट की रचना है। इसके अलावा ये जो प्रताप और जो शक्ति सिंह है इनके मिलन की जो गाथा है वो हमें संगत सिंह रासो से भी पता चलती है, जो गिरधर आसिया की रचना है। युद्ध के परिणाम के बारे में बात करें तो डॉक्टर गोपीनाथ शर्मा जो है वो बताते हैं कि ये जो युद्ध है वो अनिर्णायक रहा था और राज प्रशस्ति में लिखा हुआ है कि इसमें प्रताप की विजय हुई थी। हालांकि हम ये कह सकते हैं कि मानसिक इसमें मानसिंह जो है वो इसमें आंशिक रूप से सफल रहा था, क्योंकि मानसिंह का मुख्य उद्देश्य था प्रताप को बंदी बनाना, जो कि कर नहीं पाया था। इसलिए हम ये भी नहीं कह सकते कि अकबर की विजय हुई थी और ये भी नहीं कह सकते कि महाराणा प्रताप की विजय हुई थी। हल्दीघाटी युद्ध के उपनाम की यदि बात करें तो यहाँ से भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। मेवाड़ की थर्मोपल्ली कर्नल टोड ने कहा है।
बदायूनी, अब्दुल कादिर बदायूनी जो है इस युद्ध का प्रत्यक्षदर्शी था और मुंतखब उल तवारीख में इस युद्ध का वर्णन किया है। बदायूनी ने इस युद्ध को गोगुंदा का युद्ध कहा है। अबुल फजल ने खमनोर का युद्ध कहा है। आदर्शीलाल श्रीवास्तव में बादशाह और बाघ का युद्ध हल्दी घाटी के युद्ध को कहा है। इसके अलावा बनास का युद्ध भी कहा जाता है और हाथियों का युद्ध भी हल्दी घाटी के युद्ध को कहा जाता है। ध्यान रखिएगा, हाथियों का युद्ध इसलिए क्योंकि राम प्रसाद व लूणा नाम के दो हाथी महाराणा प्रताप की तरफ से लड़ रहे थे और गजराज व गजमुक्ता दो हाथी अकबर की तरफ से लड़ रहे थे। राम प्रसाद जो कि महाराणा प्रताप का हाथी था, उस पर मुगलों का अधिकार हो गया और उसके बाद में उस राम प्रसाद का नाम पीर प्रसाद रख दिया गया था। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। युद्ध के बाद में प्रताप कोल्यारी गांव पहुंचते हैं, वहां अपने सैनिकों का इलाज करवाते हैं। कुंभलगढ़ के सैनिक, कुंभलगढ़ को वह बाद में सैनिकों का केंद्र बनाया जाता है और वहां से छापामार युद्ध प्रणाली का अनुसरण किया जाता है। उसके बाद में छापामार युद्ध प्रणाली के माध्यम से बार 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 युद्ध करते रहते हैं। भामाशाह ने प्रताप को आर्थिक सहायता दी थी। भामाशाह को कर्नल टोड ने मेवाड़ का कर्ण कहा है। अब बात आती है कर्ण की, तो राजपूताने का कर्ण कहा जाता है राय सिंह को और कलयुग का कर्ण कहा जाता है लूण कर्ण को। हल्दीघाटी के युद्ध के बाद में अकबर ने शाहजहाँ सॉरी शाहबाज को शाहबाज खां को प्रताप के विरुद्ध भेजा था। हल्दीघाटी का जब युद्ध हो गया उसके बाद में शाहबाज खां को भेजा था, जिसने तीन आक्रमण किए थे और तीनों के तीनों आक्रमण प्रताप पे जो किए गए वो तीनों असफल रहे थे। पहला आक्रमण किया था पंद्रह सौ अठहत्तर के अक्टूबर में, इसमें कुंभलगढ़ का युद्ध हुआ था और कुंभलगढ़ पर शाहबाज खां ने अधिकार कर लिया था। दूसरा आक्रमण पंद्रह सौ अठहत्तर के दिसंबर में, दो महीने बाद में किया था और तीसरा आक्रमण एक साल बाद में लगभग पंद्रह सौ उन्यासी नवंबर में शाहबाज खान ने प्रताप पर किया था। बात करते हैं दिवेर के युद्ध की। दिवेर का युद्ध जो है वह अमर सिंह व अकबर के चाचा सुल्तान खां के बीच हुआ था। इसमें अमर सिंह की विजय हुई थी। दिवेर के युद्ध के बाद में प्रताप का स्थायी निवास बन गया था चावंड और पंद्रह सौ पिचासी में चावंड को मेवाड़ की नई राजधानी बनाई थी। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है। यहाँ प्रताप ने चामुंडा माता का निर्माण करवाया था। चावंड चावंड जो है यहाँ पर चामुंडा माता का निर्माण करवाया था प्रताप ने और यहीं से चावंड शैली का प्रारंभ हुआ था, जिसको मेवाड़ की उपशैली कहा जाता है। और चावंड शैली के प्रसिद्ध चित्रकार है नसीरुद्दीन और प्रसिद्ध चित्र चित्रित ग्रंथ जो है वो है ढोला मारू, जो कि पंद्रह सौ बानवे में चित्रित हुआ था। अकबर का प्रताप के विरुद्ध अंतिम अभियान की यदि बात करें तो पंद्रह सौ पिचासी में जगन्नाथ कछुआ के नेतृत्व में अकबर का अंतिम अभियान आया था, जो असफल रहा था। 19 जनवरी पंद्रह सौ सत्तानवे को चावंड में प्रताप का देहांत हो जाता है एक धनुष की प्रत्यंचा चढ़ाते टाइम, और प्रताप का दाह संस्कार जो किया जाता है वो बाडोली में किया जाता है, जहाँ पर आठ खंभों के प्रताप की छतरी बनी हुई है। तो दोस्तों ये था हमारा वीडियो प्रताप और अकबर के बारे में। I hope कि आपको पसंद आया होगा। यदि पसंद आता है तो आप लाइक कीजिएगा, क्योंकि आपके लाइक्स जो है मेरे मोटिवेशन होते हैं। मैं ऐसे ही फर्स्ट ग्रेड और second grade के सिलेबस को पूरा कवर करवाता रहूँगा। नेक्स्ट वीडियो बहुत जल्द आपके साथ आएगा। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।